स्टूडेंट, तो कल मैं वेक्टर में स्टार्ट किया था dot product of two vector, और dot product of two vector के लिए स्टूडेंट कल तक, कल तो मैं यहाँ तक आपको बता दिया था। ओके, अब यहाँ से हम लोग शुरू करते हैं। Okay, A dot B equal to क्या लिखिएगा, A B cos theta. Okay, और B dot A equal to क्या लिखेंगे, B A cos theta. तो ए भी स्केलर क्वांटिटी है, ए भी स्केलर क्वांटिटी है, तो ए वैल्यू, ए स्केलर वैल्यू और ए स्केलर वैल्यू डिफरेंट वैल्यू है, सेम वैल्यू है? Same value. इसका मतलब क्या यहाँ से हम लोग ये लिख सकते हैं A dot B equal to B dot A, और A dot B equal to B dot A, इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं स्टूडेंट लॉ ऑफ कम्यूटेटिविटी। ओके, अच्छा आप लोग को आज बायो का सब मिल गया जितना भी मतलब बैकलॉग था, लाइक लिविंग वर्ल्ड का असाइनमेंट या बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन का ए टू जेड थ्योरी, और आप लोग ये सब खरीद लिए हैं फिंगर टिप्स एम टी जी का, बायोलॉजी का, और एक मैं जो फोटो खींच के भेजा था N C R T, the master of N C R T biology का। चलिए फिर से एक बार फोटो खींच के भेज देंगे। और जो भी और प्लस जो आपको मैं लिविंग वर्ल्ड का असाइनमेंट भेजा हूँ तो एक्चुअल में कैटलिस्ट में उसी का हार्ड कॉपी का बुकलेट बना हुआ है, तो हार्ड कॉपी से बनाने में थोड़ा बढ़िया लगता है। तो जनरली अगर आप ऑफलाइन क्लास करते रहते तो मैं बोलता कि आप बायोलॉजी का असाइनमेंट का बुकलेट परचेज कीजिए। तो अगर आपके पेरेंट्स अगर आ सकते हैं ऑफिस में या इधर से कभी गुजरते रहेंगे, इट इज़ नॉट कंपलसरी कि कल ही आ जाए, तो बायोलॉजी का पूरा इलेवेंथ और ट्वेल्थ का आप एक ही बार असाइनमेंट का बुकलेट परचेज कर लीजिए, क्योंकि सॉफ्ट कॉपी से कितना बनाइएगा, हमेशा तो मोबाइल और लैपटॉप पे रहेंगे नहीं, और आपको हार्ड कॉपी आपके पास रहेगा। या किसी भी चीज़ का अगर आपको लगता है कि नहीं इससे आपका मतलब सर हार्ड कॉपी मिलता तो अच्छा रहता, या आपके पास प्रिंटर है देन फाइन, लेकिन नहीं भी है तो अगर जो मैं भेजते रहता हूँ उसका अगर हार्ड कॉपी चाहिए, बस उसका है कि उसका कॉस्टिंग यहाँ पे लगेगा आपको। तो वैसे ही बायोलॉजी का ऑलरेडी बुकलेट बना हुआ है असाइनमेंट का, तो पेरेंट्स आ, आ, इधर इस तरफ से आते हैं तो यहाँ से लेके जा सकते हैं। बट बाकी जो बुक आपको बोला गया है फिर से मैं एक बार इस पर डिस्कस कर लूँगा। प्लीज़ अगर कोई भी टॉपिक बायो के फैकल्टी कवर करते हैं तो काइंडली साथ साथ ये तीन चीज़ फॉलो कीजिए। कैटलिस्ट का असाइनमेंट, फिंगर टिप्स एमटीजी का पूरा मतलब नीट का जितना भी टॉपर है सब फॉलो करते हैं, मास्टर द एनसीईआरटी जो अरिहंत पब्लिकेशन का है बायोलॉजी का, ये तीन जगह से फॉलो कर लिए तो मुझे नहीं लगता कि आपका एक भी क्वेश्चन छूट जाएगा नीट में। एनीवे, तो A dot B equal to B dot A, इसको बोलते हैं लॉ ऑफ कम्यूटेटिविटी। अब यहाँ देखिए, A dot B plus C, A dot B plus C, आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं ए डॉट बी आप plus A dot C. But आपको लगेगा नहीं सर, ये तो बात एक ही, एक ही बात नहीं है। A dot B plus C करते हैं तो यहाँ पे कितना वेक्टर के बीच में डॉट कर रहे हैं, एक वेक्टर हो गया, yes only two vector, B plus C is not three two vector, एक वेक्टर ये हो गया और बी प्लस सी दो वेक्टर है या एक वेक्टर है, या तो जोड़ दिए तो रिजल्टेंट ही हो गया ना, तो जोड़ दिए, जोड़ दिए तो रिजल्टेंट ही हो गया, correct. That's why A dot B and C का रिजल्टेंट के साथ ए का डॉट या इंडिविजुअल बी और सी के साथ डॉट लेकर ऐड करना, डिफरेंट वैल्यू मिलेगा या सेम वैल्यू? सेम वैल्यू मिलता है। दैट्स वाई इसको बोलते हैं लॉ ऑफ व्हाट, एसोसिएटिविटी, ठीक है। ओह, कल का फिजिक्स क्लास का वीडियो अभी मिल जाएगा, मैं तो अपलोड ही कर दिया था, आपको नहीं मिला है क्या? Please subscribe the Catalyst. आप सब्सक्राइब नहीं किया है मेरे चैनल को, हैं? या बटन भी दबा देना है क्या, उसको बोलते रहते हैं आप लोग मेरे स्टू-, या आप, आप लोग मेरे स्टूडेंट होकर अभी तक मुझे सब्सक्राइब ही नहीं किए हैं कैटलिस्ट को, बताइए तो कितना ख़राब लगा मुझे। अच्छा नहीं, मैं समझ सकता हूँ उस चीज़ को, ऐसे ही मजाक किया। देखिए एक्चुअली इन सबसे फ़र्क मुझे नहीं पड़ता है। वो पहले 2010-11 में रहता तो मैं फ़र्क पड़ता, अब मैं थोड़ा सा इन सबसे ऊपर उठ गया हूँ। मुझे दो स्टूडेंट भी क्लास में रहेगा ना तो उसको भी उतना ही मन से पढ़ाऊँगा, और 200 भी रहेगा तो उतना ही मन से पढ़ाऊँगा, इसलिए कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। बट एक्चुअली आप एक बार सब्सक्राइब करने से इतना थोड़ा फिल्टर तो कर ही सकता है कि मैं जैसे बहुत सारा बैच में पढ़ा रहा हूँ तो जो आपका काम का रहेगा उसको देख लीजिएगा। बट मुझे लगता है कि मैं अब कल ही अपलोड कर दिया था, शायद हो सकता है कि बाई मिस्टेक मुझसे अनलिस्टेड रह गया होगा, पब्लिक नहीं हो पाया होगा, इसलिए भी आपको नहीं मिला होगा, बट मैं आज ही भेज दूंगा।
क्लास लेने के बाद। तो देखिए अब थोड़ा देर होना भी चाहिए, कुछ स्टूडेंट रहते हैं कि जानबूझ के छोड़ देते हैं कभी-कभी कि अच्छा वीडियो मिल जाएगा। ऑनलाइन में बात करते हैं ना आपसे, तो बात करने से थोड़ा सा ज़्यादा कॉन्फिडेंस आएगा आपको। तो A dot B plus C equal to A dot B plus A dot C. चलिए अब ये बताइए स्टूडेंट कि A dot A equal to क्या लिखिएगा? ए डॉट ए, तो आप ए डॉट बी के लिए क्या लिखते थे जरा बताइए तो? ए का मैग्नीट्यूड, बी का मैग्नीट्यूड कॉस थीटा, तो वैसे ही ए डॉट ए के लिए लिखेंगे क्या? ए का मैग्नीट्यूड, ए का मैग्नीट्यूड और कॉस, कॉस थीटा, लेकिन थीटा क्या? जीरो डिग्री। दोनों तो सेम ही वेक्टर है ना। ए डॉट ए बोल रहे हैं मतलब दोनों वेक्टर सेम वेक्टर है, तो दोनों सेम वेक्टर है तो दोनों को जो एंगल कितना रहेगा? जीरो डिग्री रहेगा। तो क्या लिखिएगा? ए का स्क्वायर, हाँ या ना? ओके, तो यहाँ पे थीटा इक्वल टू क्या रहेगा? जीरो डिग्री। अब यहाँ देखिए स्टूडेंट, आई डॉट आई पूछेंगे तो क्या लिखिएगा? तो आई डॉट आई बोलेंगे तो आप बोलिएगा सर आई का मैग्नीट्यूड है ना, आई का मैग्नीट्यूड और कॉस जीरो, ठीक है। I dot I equal to इस कॉन्सेप्ट को अप्लाई कर देंगे तो I dot I equal to I का मैग्नीट्यूड, आई का मैग्नीट्यूड कॉस जीरो, है ना, और आई का मैग्नीट्यूड कितना? तो one into one into one equal to what? One. और J dot J equal to क्या होगा स्टूडेंट? क्या डायरेक्ट लिख दें अब? और के डॉट के इक्वल टू क्या हो जाएगा? वन हो जाएगा, वेरी गुड। और I dot J equal to क्या हो जाएगा? तो यस वेरी गुड, आई का मैग्नीट्यूड, जे का मैग्नीट्यूड और cos 90 degree equal to what? Zero. और जे डॉट के क्या हो जाएगा? जीरो। और के डॉट आई क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। यहां तक लिख लीजिए।
यहाँ देखिए, अब लिखना है dot product in Cartesian system. क्या लिखना है? Dot product in Cartesian system. तो देखिए किसी वेक्टर को कार्टेशियन सिस्टम में आप ऐसे लिख सकते हैं, A X I plus A Y J plus A Z K, हाँ या ना। अब बी के लिख सकते हैं B X I B Y J plus B Z K. Then A dot B equal to क्या, क्या हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, A X I A Y J plus A Z K dot B X I B Y J अब प्लस बी जेड के। ये तो क्वेश्चन यहाँ पे राइज होगा ही नहीं कि सर बी को पहले लिखें ए डॉट बी के लिए या ए को पहले लिखें, because A dot B equal to B dot A होता है, हाँ या ना, अकॉर्डिंग टू लॉ ऑफ कम्यूटिविटी। चलिए तो आप एक रफ वर्क कीजिए, आप मुझे ए डॉट बी, बी का वैल्यू बताइए, डू इट फास्ट, और जो मिलेगा उसको पूरे फिजिक्स के लिए यूज करेंगे।
कितना आया? देखिए स्टूडेंट, आप पहले इस टर्म को लीजिए एक्स आई, इस ब्रैकेट के हर टर्म के साथ डॉट क्या होगा? वन कैसे होगा स्टूडेंट? देखिए आप यहां देखिएगा मेरे साथ, अब एक्स आई को इस टर्म को इसके तीन टर्म के साथ डॉट लीजिएगा तो नहीं लगता कि I dot J zero हो जाएगा? अभी पढ़ाए थे ना I dot J equal to zero, और I dot K becomes what? I dot K becomes zero, but I dot I becomes, यहां सब लोग देखेंगे I dot I becomes what? One. तो आपको नहीं था कि इसको, इसको लेने से यहाँ इस, इन तीनों का के साथ डॉट कीजिएगा इंडिविजुअली तो एक ही टर्म बचेगा, that is A X B X. Video blur आ रहा है अभी देखिए तो। हो गया अभी, ठीक है स्टूडेंट, ओके। तो देखिए इस टर्म को अगर आप लेते हैं तो इस टर्म का इन थ्री टर्म के साथ डॉट प्रोडक्ट लेते हैं तो सिर्फ कौन सा टर्म बचेगा? ए एक्स बी एक्स। और बाकी ए टर्म के साथ इस, इस, इस टर्म का इस टर्म के साथ डॉट क्या हो जाएगा? Zero, due to I dot J equal to zero. इस टर्म का इस टर्म के साथ क्या हो जाएगा डॉट? जीरो, है ना। इन सिमिलर फैशन अगर इस टर्म का को लेते हैं और इस टर्म को इस थ्री टर्म के साथ डॉट प्रोडक्ट लेते हैं तो कौन कौन सा टर्म जीरो हो जाएगा? हाँ या ना?
Very good, A term zero हो जाएगा, ए टर्म जीरो हो जाएगा, बट क्या ए टर्म जीरो होगा? क्योंकि J dot J equal to क्या हो जाएगा? वन। जे डॉट जे हो जाएगा वन, राइट? और जे डॉट आई क्या हो जाएगा स्टूडेंट? और जे डॉट के भी क्या हो जाएगा? जीरो। दैट्स वाई इस टर्म से भी तो आपको सिर्फ मिला ए वाई बी वाई, हाँ या ना? और जब इस टर्म को लेते हैं तो इस टर्म के क्रॉसपॉन्डिंग कौन सा दो टर्म जीरो हो जाएगा, किस दो टर्म का डॉट जीरो हो जाएगा? वेरी गुड, आई और जे जीरो हो जाएगा, सिर्फ बचेगा क्या है? A Z B Z, correct. इसका मतलब ये है कि आज के बाद क्या, देखिए ये तो मेरा बिल्कुल रटा हुआ है, मैं चाहता हूं कि पहले आप समझ लिए, बट आज के बाद रट जाइए। कार्टेशियन सिस्टम में दो वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट होता है A X B X, A Y B Y, A Z B Z, ठीक है ना। अब सपोज कीजिए कि आपसे कोई पूछेगा, यहां देखिए मान लेते हैं कोई पूछेगा कि ए डॉट भी, एग्जाम्पल के तौर पे ए डॉट भी, तो ए डॉट भी के लिए क्या हम लोग ऐसे नहीं, नहीं लिख सकते हैं A X V X, A Y V Y और ए जेड वी जेड, हाँ या ना? कोई बोला क्या कि नहीं, नहीं, नहीं मुझे एफ डॉट डी चाहिए था, क्या चाहिए था स्टूडेंट? एफ डॉट, तो क्या लिखेंगे? F X D X, F Y D Y, F Z, और गलती से बोल दिया कि डी मेरा डिस्प्लेसमेंट है, क्या बोल दिए? इफ डी द डिस्प्लेसमेंट, अगर ये बात बोल दिए, हाँ या ना, अगर let us suppose D is the displacement, if D is the displacement, तो ऐसे भी तो लिख सकते थे एफ डॉट डेल्टा आर, हाँ या ना। तो एफ डॉट डेल्टा आर अगर लिखते हैं एफ डॉट डेल्टा आर, तब डॉट क्या मिलता कार्टेशियन सिस्टम में, नहीं लिखता एफ एक्स डेल्टा एक्स, हाँ या ना। देखिए तो सही है एफ एक्स डेल्टा एक्स, अब plus F Y delta Y, हाँ या ना, और एफ जेड डेल्टा जेड। और जिनको नहीं समझ में आ रहा है उनके लिए एफ कार्टेशियन सिस्टम जब बोल रहे हैं तो एफ को F X I plus F Y J plus F Z K तो लिख सकते हैं ना, और डेल्टा आर को ए तो लिख सकते हैं, कल तो इसी पर बात कर रहे थे।
Delta x I plus delta y j plus delta z के, करेक्ट। और इस दो वेक्टर का डॉट लीजिएगा तो नहीं लगता कि ये बचना चाहिए F x delta x, F Y delta Y और plus F Z delta Z, ठीक है। अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक, ठीक है, ठीक है, अभी मैं जो भी बोला हूँ उसको फिर से रिपीट कर दूंगा। लिखेंगे, हाँ, सबको वीडियो और ऑडियो सुनाई पड़, सॉरी वीडियो और ऑडियो क्लियर है? ओके, तो एफ को क्या हम लोग लिख, लिख सकते हैं F x I plus F Y J plus F Z के, और डेल्टा आर को क्या लिख सकते हैं delta x I plus delta y j plus delta Z के। और इसका अगर डॉट लीजिएगा तो नहीं लग-, लगता है कि लिखना चाहिए F x delta x plus F Y delta Y plus F Z delta Z. Okay, तो ये कुछ अलग बात बोल रहे हैं या ए डॉट बी ही बोल रहे हैं बार बार? कुछ अलग बात बोले या ए डॉट बी बोल रहे हैं? ए डॉट बी बोल रहे हैं। बट आपको नहीं लगता कि it is kind of more और लेस आगे चलकर इतना थोड़ा बहुत आप जानते होंगे वर्क डन। तो अभी वर्क डन का मैं फार्मूला नहीं बोला हूं, बट थोड़ा बहुत आप जानते होंगे कि वर्क डन का फार्मूला क्या होता है। वर्क डन का क्या फार्मूला होता है? एफ एस, जहां पे एस क्या है, थीटा क्या है। चलिए, आप जो एफ एस कॉस थीटा बोल रहे हैं उनके लिए F S cos theta actually था वो एफ डॉट डी, क्या था स्टूडेंट? एफ डॉट डी था। बट उस पर मैं अभी ज़्यादा बात नहीं करूँगा, थोड़ा बात करूँगा क्योंकि आपका जस्ट कोई भी यूनिट टेस्ट होगा तो उसमें डॉट प्रोडक्ट के वजह से वर्क डन भी पूछा जाएगा, लेकिन वो भी सही फार्मूला नहीं है, वो हर केस के लिए वैलिड नहीं है। एनीवे, पहला question, find A dot B, और second question, also find angle between A and B, also find, find angle between A and B. बनाइए आप लोग, मैं वेट कर रहा हूं, इसको पॉज कर दीजिए सौरभ। Eight minus nine minus twenty कितना हो जाएगा? Minus thirty seven. Okay student, और उसके बाद सेकंड क्वेश्चन क्या था? अच्छा एक मिनट, आपने तक जैसे ही ए डॉट बी निगेटिव आ गया तो बिल्कुल माइंड में क्लिक किया होगा, ओके ये तो ए डॉट बी निगेटिव आ गया, डैम श्योर ए और बी के बीच एंगल ऑब्ट्यूज रहेगा। कितना लोग इस बात पे सोचे कि निगेटिव आ गया, पॉजिटिव आ गया, जीरो आ गया, या जस्ट आंसर आ गया। ए डॉट बी का वैल्यू अगर निगेटिव आता है, it means what, damn sure A और बी के बीच में एंगल क्या रहा होगा, एक्यूट या ऑब्ट्यूज रहा होगा। और A dot B equal to A लिखेंगे ना, ए बी कॉस थीटा, तो कॉस थीटा के लिए क्या लिख सकते हैं, A dot B by A B, हाँ या ना। और ए डॉट बी तो निकाले हुए हैं माइनस थर्टी सेवन, और ए का मैग्नीट्यूड कितना, ए का मैग्नीट्यूड यहां से निकाल सकते हैं, ए का मैग्नीट्यूड कितना होगा बोलिए तो। अब बी का मैग्नीट्यूड रूट फिफ्टी, ओके, तो कितना हो जाएगा, root over twenty nine into fifty, direct लिख दें, root twenty nine to root fifty equal to तो वन फोर फाइव जीरो, ओके, तो थीटा इक्वल टू हो जाएगा cos inverse minus thirty seven by root over two nine five zero. ठीक है स्टूडेंट, अब देखिए एक और प्रॉब्लम, क्वेश्चन है what is the value of x so that A and B becomes perpendicular. What is the value of x so that A vector A and vector B becomes perpendicular. Question, question है what is the value of x so that vector A becomes perpendicular to A का J कंपोनेंट है, मतलब बाई कंपोनेंट है 4, not J component, it is by component. हाँ, अच्छा, अब आप लोग को ग्रुप डिवाइड कर दें, उससे मुझे पता चलता, चलता रहेगा, क्योंकि इतना दिन तो, तो मैं हर सब्जेक्ट का डेमो दे रहा था। फिजिक्स का अलग ग्रुप, मैथमेटिक्स का अलग ग्रुप, बायो का अलग ग्रुप और केमिस्ट्री का अलग ग्रुप। आप लोग का सब लोग बनाएँगे। हाँ, मैं देख लेता हूँ, मैं भी ऐसे ही रैंडम क्वेश्चन दे दिया हूँ, मुझे भी नहीं पता, मैं थोड़ा सा कैलकुलेट करता हूँ, बाकी लोग को भी टाइम देते हैं। सब लोग बनाइए। आप प्लस एक्स स्क्वायर ना, कितना two x square equal to zero, तो हो गया आपका टू एक्स स्क्वायर अब plus five x equal to zero. X को कॉमन ले लीजिए तो two x plus five equal to zero, तो यहाँ से कितना वैल्यू मिला, एक्स इक्वल टू जीरो या x equal to minus. There are two value of x, correct, there are two value of x जिसके लिए ए और बी आपस में क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर हो जाएगा। हाँ या ना? तो ऐसा क्वेश्चन मिलेगा तो बने आएगा तो बन जाएगा। और इस टाइप का बहुत बार क्वेश्चन आया हुआ है और नीट में तो इस टाइप का बिल्कुल आ सकता है। तो लगता है बहुत टफ क्वेश्चन है, मुझे तो किसी एंगल से नहीं लगता है। नहीं लगता है थर्टी सेकंड का क्वेश्चन है, फोर्टी सेकंड का क्वेश्चन है।
चलिए। तो अब इस टाइप ऑफ, अब यहाँ देखिएगा, अभी एक्चुअल में स्टूडेंट मुझे नहीं पढ़ाना चाहिए था जो मैं अभी बोल रहा हूँ, लेकिन ये सिर्फ अभी इस बात के लिए पढ़ा रहा हूँ कि डॉट प्रोडक्ट तो हम लोग पढ़ चुके हैं, हाँ या ना, डॉट प्रोडक्ट अभी पढ़ लिए। और कभी-कभी क्या होता है कि अगर आपका ऑफलाइन क्लास चलते रहता तो अभी तक स्कूल का जो एग्जाम होता है टर्मिनल, थर्ड टर्मिनल या बहुत सारा टर्मिनल होता है ना यहाँ पे, थर्ड होता है या हाफ ईयरली भी होता है, नहीं या फु-, फुल ईयरली भी होता है। और हाफ ईयरली में आधा साल होता भी नहीं है, लेकिन उसका नाम दिया गया है हाफ ईयरली। तो एक्चुअल में यहाँ पे एफ जो कांस्टेंट है तो उसके लिए मैं सिर्फ बोल रहा हूँ। ये जो फार्मूला दे रहे हैं ये मैं एक वर्क डन का फार्मूला देना चाहता हूँ, बट एक्चुअली वर्क डन का डिफाइनिंग इक्वेशन नहीं है। डिफाइनिंग इक्वेशन उसे बोलते हैं जो हर सिचुएशन के लिए वैलिड हो। ये सिर्फ इस कंडीशन के लिए वैलिड है। किसके लिए? व्हेन फोर्स इज कांस्टेंट। तो उसके लिए सिर्फ एक फार्मूला होता है वर्क डन का, एफ डॉट डी। और इसको बहुत सारा स्टूडेंट बोल, बोल देते हैं फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। इंटू नहीं बोलेंगे स्टूडेंट, ये इंटू है। ये क्या जनरल स्केलर क्वांटिटी का मल्टीप्लिकेशन है? या स्केलर क्वांटिटी का मल्टीप्लिकेशन नहीं है, it is a relation dot product का। या स्केलर क्वांटिटी का मल्टीप्लिकेशन है, या क्या इसको एफ इंटू डी बोलना सही रहेगा या एफ डॉट डी बोलना सही रहेगा? Yes, but this formula valid for which condition? जब आप yes, when force is equal to constant. अब ये मत बोलिएगा सर जब फोर्स वेरिएबल रहेगा तब के लिए आफ्टर थ्री मंथ फोर मंथ जब हम लोग वर्क पावर एनर्जी पढ़ेंगे तब बताएंगे। अभी के लिए वहां तक जाने का रिक्वायरमेंट नहीं है, अभी इतना ही जानिए, when force is constant, when force is what? Constant. Anyway, और डी क्या है यहाँ पे? डिस्प्लेसमेंट। डी क्या है स्टूडेंट? डिस्प्लेसमेंट। ये तो पता है ना, displacement does not depend on path, it only depends on initial point and final point. Yes, तो अगर फोर्स कांस्टेंट रहेगा, और फोर्स कांस्टेंट जैसे ही बोलते हैं तो फोर्स एक वेक्टर क्वांटिटी है, और किसी वेक्टर के लिए अगर मैं बोल रहा हूं कि कोई वेक्टर क्वांटिटी कांस्टेंट है, इसका मतलब उसका मैग्नीट्यूड भी सेम रहेगा ऑल द टाइम और डायरेक्शन भी सेम रहेगा, हाँ या ना?
अब देखिए, तो इस कंडीशन के लिए मैं बार-बार बोल रहा हूं, इसलिए आप इसको इन अलग तरीके से चेंज कर भी नहीं सकते हैं क्योंकि पैरेलली ये वीडियो रिकॉर्ड भी हो रहा है। एफ कांस्टेंट है तो इस कंडीशन के लिए मैं फार्मूला दिया हूँ। एफ अगर वेरिएबल रहेगा तो मैं कोई और फार्मूला से लेकर काम करूंगा आगे। तो एफ, इसके लिए एफ डॉट डी के लिए इसको सॉल्व करने का दो तरीका, एक तो तरीका है एफ डी कॉस थीटा, हाँ या ना, फोर्स का मैग्नीट्यूड, डिस्प्लेसमेंट का मैग्नीट्यूड एंड कॉस थीटा, जिसको अभी कोई स्टूडेंट बोले थे F S cos theta, that's why मैंने पूछा था एस क्या है, तो एस एक्चुअली वहाँ वो मीन कर रहे थे डिस्प्लेसमेंट का मैग्नीट्यूड, नॉट डिस्टेंस, किसका, डिस्प्लेसमेंट का मैग्नीट्यूड। एक फार्मूला तो ये हुआ, ठीक है स्टूडेंट। एक और फार्मूला, तो नेक्स्ट क्वेश्चन कि सर एक और फार्मूला तो बन सकता था कार्टेशियन सिस्टम से कि एफ डॉट डी आप लिखे तो डी का मतलब तो कार्टेशियन सिस्टम में चेंज इन पोजीशन वेक्टर आया ना, डिस्प्लेसमेंट का मतलब ये भी तो होता है चेंज इन पोजीशन वेक्टर। और एफ के लिए क्या लिख सकते हैं, एफ एक्स आई, सब लोग यहां देखेंगे एफ वाई जे और एफ जेड के डॉ, इस पे कम से कम तो दस प्रॉब्लम रहेगा मेरे असाइनमेंट में, ठीक है। तो उस टाइम के लिए मैं इस कॉन्सेप्ट को आपको दे रहा हूं क्योंकि अभी आपको वर्क पावर एनर्जी पढ़ना नहीं है, लेकिन ये प्रॉब्लम फिर भी दे रहे हैं, मतलब सिर्फ किस पॉइंट ऑफ व्यू के लिए दे रहे हैं, डॉट प्रोडक्ट के लिए, ए डॉट बी के लिए, हाँ या ना। तो F X I plus F Y J plus F Z K dot delta R के लिए लिख सकते हैं delta X I delta Y J and delta Z K लिख सकते हैं। F X I plus F Y J plus F Z K dot delta X I plus delta Y J plus delta Z K. अब बोलिए डॉट प्रोडक्ट लीजिएगा तो क्या लिखिएगा student, F X delta F Y delta Y F Z delta Z. तो दो चीज को नोट कर लीजिए।
देखिए स्टूडेंट, यहाँ पे मैं बोल रहा हूँ कि किसी पार्टिकल को, यहाँ देखना है, किसी पार्टिकल को under the influence of this force A से बी पे लेके चले गए हैं। कहाँ से कहाँ तक लेके चले गए हैं? ए से ए टू बी। बट वहाँ पे मैंने फोर्स को क्या बोला है? वेरिएबल या कांस्टेंट? कांस्टेंट। और यहाँ से ए से बी तक का डिस्प्लेसमेंट का मैग्नीट्यूड मैंने क्या बोला है? 10 metre. Yes, then what is the work done by this force? Then what is the, तो जैसे ही एफ कांस्टेंट है तो क्या एफ फार्मूला लगा सकते हैं डायरेक्टली? क्या हो जाएगा स्टूडेंट? एफ का मैग्नीट्यूड, डी का मैग्नीट्यूड और कॉस 60, हाँ या ना? और एफ कितना है 20 और डी कितना था 10 और कॉस 60 कितना हो जाएगा हाफ, हाउ मच 100। ठीक है, देखिए तो, लेकिन 100 क्या, तो देखिए 1 newton metre equal to 1 joule होता है एसआई सिस्टम में। क्या होता है स्टूडेंट? 1 जूल। तो 100 क्या लिखेंगे? जूल। यस, एक और क्वेश्चन बनाइए। अब समझ में आ गया कि ए फार्मूला मैंने क्यों यूज किया? ए इसलिए यूज किया, किया क्योंकि यहाँ पे मैंने बोल दिया कि एफ मेरा कांस्टेंट है। कांस्टेंट का मतलब है स्टूडेंट, यहाँ देखिए कि ए पार्टिकल यहाँ से यहाँ से यहाँ से यहाँ से, चूंकि इस ए पार्टिकल इस फोर्स के इन्फ्लुएंस में यहाँ से यहाँ तक आया है, समझ रहे मेरे पॉइंट को? ए पार्टिकल ए से बी तक किसके इन्फ्लुएंस के कारण मूव किया है? This force. इसका मतलब ए पार्टिकल अगर यहाँ भी आया होगा तो फोर्स का डायरेक्शन यस यही रहेगा ना, डिफरेंट रहेगा या सेम रहेगा? देखिए तो, क्योंकि फोर्स कांस्टेंट बोल दिया और फोर्स वेक्टर क्वांटिटी है। यस, तो फोर्स अगर वेक्टर क्वांटिटी है इसका मतलब उसका मैग्नीट्यूड भी सेम रहेगा और डायरेक्शन भी ऑल द टाइम सेम रहेगा। मैग्नीट्यूड भी सेम रहेगा और डायरेक्शन भी ऑल द टाइम सेम रहेगा student. Yes, but is it compulsory कि अगर आपसे कोई पूछेगा डेप्थ में कि ओके मुझे, हालांकि अभी ये बात ज़्यादा डिस्कस नहीं करना चाहिए, लेकिन फिर भी ए से बी तक जाना है और इस फोर्स के कारण इज इट कंपलसरी कि इस लाइन पे ही जाए? ऐसे भी तो जा सकते थे कांस्टेंट फोर्स मेंटेन करते हुए, हाँ या ना?
तो नहीं, तो एक्चुअली फोर्स फोर्स कांस्टेंट है तो कांस्टेंट फोर्स के लिए वर्क डन का फॉर्मूला सिंपली एफ डॉट डी लेना है, और एफ तो कांस्टेंट ही है, और डिस्प्लेसमेंट वाली depends on initial point and final point. तो ऐसे भी जाएँ या ऐसे जाएँ या ऐसे जाएँ या ऐसे जाएँ, एफ डॉट डी का वैल्यू इस केस में हर पाथ के लिए डिफरेंट डिफरेंट रहेगा या सेम रहेगा? सेम ही रहेगा, हाँ या ना? क्योंकि आपको तो उससे मतलब ही नहीं कि कॉस किस पाथ से गया है, आपको तो इस बात से मतलब है कि कांस्टेंट फोर्स है, उसके लिए फार्मूला एफ डॉट डी करना है। क्या करना है? F dot D. तो आपको नहीं लगता, नहीं लगता है कि ड्यू टू कांस्टेंट फोर्स कोई भी पार्टिकल को एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे लेके जाते हैं तो वर्क डन पाथ पर डिपेंड नहीं करता है? हाँ ना, कुछ बोलते ही नहीं है। कांस्टेंट यहाँ पे, यहाँ देखिएगा, आपको तो सिर्फ इससे मतलब है ना स्टूडेंट, अगर फोर्स कांस्टेंट है तो कांस्टेंट फोर्स के लिए वर्क डन का फॉर्मूला यह था एफ डॉट डी, ए भी कांस्टेंट और डिस ए कांस्टेंट ही है, इसको चेंज कर नहीं सकते हैं। और displacement, is it displacement depends on path या it only depends on initial point, initial point and final point? तो क्या ए वैल्यू एफ डॉट डी ये अगर कांस्टेंट है तो क्या ए वैल्यू दो पॉइंट के बीच का ए से बी तक के लिए क्या पाथ पे डिपेंड करेगा? पाथ पे डिपेंड नहीं करेगा। और एक ही यकीन मानिए स्टूडेंट, ये जो मैं बात बोल रहा हूँ तो आप लोग इसे बहुत लोग इसको मजाक में ले रहे होंगे, इतना बढ़िया और डेप्थ का कॉन्सेप्ट है, आज से छः महीना के बाद पता, पता चलेगा। और फिर से मैं रिकॉल करवा दूँगा। ये देखिए, एक जगह मैं थोड़ा सा हिंट दिया था और इस टाइप का फोर्स को आगे चल के बोल दूँगा कंजर्वेटिव फोर्स। कौन सा फोर्स बोलिए मेरे साथ? कंजर्वेटिव फोर्स। कौन सा फोर्स? यस। तो वैसा कोई भी फोर्स जिसके कारण वर्क डन पाथ पर डिपेंड नहीं करता उसको एक्चुअली हम लोग कंजर्वेटिव फोर्स बोलते हैं। ये आगे हम लोग पढ़ेंगे और बहुत बढ़िया एक कॉन्सेप्ट है। लेकिन अभी आपको इससे मतलब नहीं कि इस टाइप ऑफ फोर्स का नाम क्या होगा। अभी आपको इससे मतलब है कि अगर फोर्स कांस्टेंट रहेगा तो उसका दो, तब दो पॉइंट के बीच का वर्क डन निकालने के लिए पाथ पे डिपेंड नहीं करेगा, किसी भी पाथ से जाएँगे, बस ए से बी तक जाना है, तो एफ डॉट डी का वैल्यू डिफरेंट डिफरेंट रहेगा या सेम रहेगा? सेम रहे। बट आपको लगता है कि ऑल द टाइम ऐसा क्वेश्चन रहेगा वर्क डन के लिए कि एफ दिया रहेगा और डिस्प्लेसमेंट दिया रहेगा और एंगल भी दिया रहेगा? नहीं रह सकता है। क्वेश्चन ऐसे भी तो रह सकता है। लिखिए, a particle moving from point P one to P two, a particle moving from point P one To point P two, क्या बोले, two four minus one, two four minus one to P two minus one three minus eight, minus one three minus eight. Under the influence of force, under the influence of force, चलिए, then find the work done by this force, then find the work done by this force. सब लोग सॉल्व कीजिए। और सॉल्व करने के पहले मुझे ये बताइए, यहाँ देखिए, ये देखिएगा student, constant plus constant equal to क्या होता है? कहीं सुना है constant plus constant equal to variable? Constant plus constant equal to what? Variable. तो यस, नहीं, बड़ा कांस्टेंट नहीं बोलेंगे, सिर्फ कांस्टेंट बोलने से मेरा काम चल जाएगा। F equal to two I plus J minus minus ten K, ये टर्म क्या है, वेरिएबल है या कांस्टेंट है? देखिए तो इसमें वेरिएबल है। ये बताइए, जैसे ही टू आई लिखते हैं तो टू आई में टू है और आई है, आपको नहीं लगता कि आई का मतलब अलोंग पॉजिटिव एक्स एक्सिस, तो फिक्स कर दिया ना। तो जब ए आई का मतलब आपको पहले पता ही हो गया कि अलोंग पॉजिटिव एक्स एक्सिस, तो किस एंगल से वेरिएबल है, ये हो गया कांस्टेंट। तो a term constant, what about this term, this term is also constant. और what about this term, this term is also constant. तो नहीं लगता constant plus constant plus constant equal to constant, हाँ या ना? इसका मतलब है कि यहाँ पे तीन टर्म है, उसमें कोई भी टर्म वेरिएबल है, कोई भी टर्म वेरिएबल नहीं है। इसका मतलब आपका फोर्स कैसा है, यहाँ पे वेरिएबल फोर्स है या कांस्टेंट फोर्स है? बस मुझे जो समझाना था समझा दिया, अब सॉल्व कीजिए, डू इट फास्ट।
तब इसको कार्टेशियन सिस्टम से ऐसे बनाए होंगे एफ डॉट डेल्टा आर, हाँ या ना, और एफ डॉट डेल्टा आर के लिए आप ऐसे लिखे होंगे एफ एक्स डेल्टा एक्स, आप लोग भी ऐसे लिखे हैं। और डेल्टा एक्स कितना है स्टूडेंट, माइनस थ्री, देखिए तो डेल्टा एक्स माइनस थ्री है, और डेल्टा वाई माइनस वन और डेल्टा जेड माइनस सेवन। तो एफ एक्स का वैल्यू हो गया two into minus three, F Y का वैल्यू हो गया वन इंटू माइनस वन, और एफ जेड का वैल्यू हो गया minus ten into minus seven, ये हो गया माइनस सिक्स माइनस वन और प्लस सेवेंटी, हाँ या ना, तो कितना हो गया प्लस सिक्सटी थ्री जूल। अब बताइए वर्क डन निगेटिव आया या पॉजिटिव आया? पॉजिटिव आया है, ओके। इसका मतलब नहीं लगता कि फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के बीच में एंगल एक्यूट रहा होगा, क्योंकि दो वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट अगर पॉजिटिव आ रहा है, इसका मतलब डैम श्योर वो एंगल क्या रहा होगा, ऑब्ट्यूज रहा होगा या एक्यूट रहा होगा? एक्यूट रहा होगा। चलिए यस, अब मान लेते हैं कि थोड़ा बहुत तो आप जानते ही होंगे पावर का यूनिट। वेरी गुड, ये तो बल्ब पे भी, बल्ब पे भी लिखा रहता है, नहीं देखे हैं बल्ब पे ऐसे लिखा रहता है हंड्रेड वाट और टू ट्वेंटी वोल्ट या फोर फोर्टी वोल्ट लिखा रहता है, क्या लिखा रहता है? टू ट्वेंटी वोल्ट ही रहेगा, फोर, फोर फोर्टी वोल्ट नहीं रहेगा, वो ट्रांसफार्मर में रहता है। नहीं तो देखना ही कभी कभी ओवर वोल्टेज हाई वोल्टेज आता है तो सब कुछ उड़ जाता है, फ्यूज कर जाता है। इसलिए हम लोग का जो डोमेस्टिक अप्लायंस जो भी है बनाया जाता है वो कितना वोल्ट के लिए बना के रखा जाता है, कंपनी कितना वोल्ट के लिए बना के रखता है? टू ट्वेंटी। और इस पर रेटेड क्या रहता है? हंड्रेड वाट। एक इंटरेस्टिंग बात बता रहा हूँ, कभी आप, आप लोग घर में ऐसा लेमन लैंग्वेज में यहाँ नहीं बोले होंगे, गांव वगैरह में हम लोग बहुत बोलते थे, ऐसे बोलते थे बहुत डीम वोल्टेज है, ऐसा आप लोग भी बोलते थे।
नहीं बोलते थे, मतलब हम लोग थोड़ा सा होता है, मतलब गांव वाला लैंग्वेज में बहुत डीम, कम रोशनी आ रहा है, डीम वोल्टेज है, नहीं। और कभी बोलते थे आज तो बहुत ज़्यादा हाई वोल्टेज है, तो मुझे तब तक समझ में नहीं आता था कि हाई वोल्टेज डीम वोल्टेज तो रहना तो है 220 वोल्ट, तो फिर डीम और लो का मतलब एक्चुअल में स्टूडेंट तो यहाँ पर नहीं लगता कि कभी बिल्कुल होता होगा ऐसा कि किसी टाइम किसी दिन आपके घर में आपको इन्वर्टर अगर मान लें पावर ऑफ हो गया, ऐसा टच ना हो और एनटीपीसी से इलेक्ट्रिसिटी नहीं आ रहा है और आपका इन्वर्टर काम कर रहा है, कुछ देर के बाद देखिएगा कि आपका जो बल्ब है ना वो कम रोशनी देगा, कम लाइट देगा, तो ब-, उस पर लिखा हुआ है 100 वाट और रोशनी कम दे रहा है, तो थोड़ा सा सरप्राइजिंग नहीं लगता कि 100 वाट लिखा और रोशनी कम क्यों दे रहा है? 100 वाट है तो 100 वाट मतलब एक सेकंड में 100 जूल देना चाहिए, रोशनी कम कैसे दे रहा है? मेरे पॉइंट समझे? ब्राइटनेस कम हो गया। तो एक्चुअल में ये नहीं कि कल के डेट में जाके कंपनी पे केस फाइल कर दीजिए कि नहीं नहीं कंपनी तो 100 वाट बोला था, उसका लाइट तो उतना ही देना चाहिए था। कंपनी बेचारा बोला था कि 100 वाट दिए लिखा हुआ था, उसको थोड़ा एक बार पढ़कर समझ लेना था कि क-, कंपनी बोला है 100 वाट तभी देंगे जब आप 220 वोल्ट आप मुझे पोटेंटी-, पोटेंशियल डिफरेंस सप्लाई कीजिएगा। अब इसमें मेरा कोई गलती नहीं है, 220 वोल्ट आप सप्लाई ही नहीं कर रहे हैं, पोटेंशियल डिफरेंस ही कर दिए, तो क्या इतना रोशनी देगा? तो this is for what, a 100 watt for this condition. और 220 वोल्ट से कम हो गया तो कम ब्राइटनेस रहेगा, और कभी-कभी 220 ज़्यादा हो गया ज़्यादा ब्राइटनेस रहेगा, और कभी इतना ब्राइटनेस होगा कि फ्यूज ही कर जाएगा, या कभी-कभी अभी तो ठी-, बहुत सेफ रहता है, कभी-कभी ब्लास्ट कर जाता था, तो उससे बचने के लिए हम लोग जो फ्यूज वायर जो बनाते थे ना, उसका मेल्टिंग पॉइंट कम रखते थे कि अगर ओवर वोल्टेज हुआ तो फ्यूज कर जाए, नहीं तो ये बल्ब क्या होगा कि बल्ब के अंदर जो गैस रहेगा तो ड्यू टू हीटिंग कंडीशन वो बिल्कुल उसका pressure is so much high, वैसे बिल्कुल कन कन में वो ग्लास बस्ट कर जाता था गांव में। तो उससे बचने के लिए बहुत सारा काम सेफ्टी के लिए किया गया है। चलिए, मुझे लगता है कि इस, इस टाइप का क्वेश्चन अगर आपका आएगा अब स्कूल के एग्जाम में, मतलब अभी हम लोग वर्क अभी नहीं, तो मैं देखिए मैं इस, इस बात पे था कि अगर मान लेते हैं तो बाट का मतलब पावर का यूनिट होता है बाट, और बाट का मतलब होता है जूल पर सेकेंड। क्या होता है? जूल पर सेकेंड। तो मान लेते हैं कि इसी क्वेश्चन में अगर मैं ऐड कर देता कि जब पॉइंट ए से पॉइंट पी वन से पॉइंट पी टू पे, आपको इसको सॉल्व नहीं करना है, किसी को नहीं लिखना है, बस एक बार सुन लीजिए। पॉइंट पी, अगर इसी क्वेश्चन में मैं ऐड करता इस क्वेश्चन को कि if particle moving from point P one to P two in ten second, how much second?
10 second under the influence of that force, under the influence of that force. अतः पूछते हैं what is the average power, क्या पूछते हैं? व्हाट इज द एवरेज। क्या आप डेली एक ही इफिशियंसी से काम करते हैं? ऐसा नहीं था किसी दिन ज़्यादा काम किए, किसी दिन कम काम किए, और किसी दिन बिल्कुल नहीं पढ़े, किसी दिन ज़्यादा काम किए, किसी दिन कम किए। तो वैसे ही अगर किसी दिन कम ज़्यादा कम ज़्यादा करके ओवरऑल 30 डेज का निकालेंगे तो आपका वो क्या रहेगा, नहीं लगता एवरेज वैल्यू रहेगा। तो, तो एवरेज पावर इक्वल टू होता है total work by total time. क्या होता है? टोटल वर्क बाय, तो टोटल वर्क कितना किए? 63। और मैं बोला कितना सेकंड लग गया था ए से ए पी वन से पी टू तक आने में, तो पावर क्या हो जाएगा? 6.3 वाट। क्या हो जाएगा स्टूडेंट? तो ये बहुत छोटा सा बात था, इसको हम लोग बहुत दिन के बाद पढ़ेंगे, लेकिन नाइन्थ या टेंथ में कहीं पे पावर का डिफिनेशन मिला होगा। Power equal to the work by time, क्या होता है? Total work by total time. तो ये total work by total time, ये not instantaneous power, it is instantaneous power या एवरेज पावर, एवरेज पावर। और इस पर अभी ज़्यादा दिमाग नहीं लगा-, लगाना है कि पावर खत्म हो गया, पावर अभी मिलेगा आफ्टर 3 या 4 मंथ, इसको पढ़ना होगा उससे भी ज़्यादा टाइम के बाद। हाँ बोलिए। नहीं, क्वेश्चन में था कि when particle moving from P one to P two, question में क्या था? When particle moving from where to where, P one to, yes. तो जब आप पी टू से पी वन कर दीजिएगा तो नहीं लगता कि वो delta R minus delta R हो जाएगा? वर्क तो निगेटिव होता ही है। यहां देखिए A dot B equal to यही था ना student, A B cos theta. तो वर्क के लिए एफ डॉट डी लिखते हैं, तो क्या एफ डी कॉस थीटा लिखिएगा? जहां पे थीटा ऑब्ट्यूज रहेगा वहां पे वर्क क्या हो जाएगा? निगेटिव, हाँ या ना? और जहां पे थीटा एक्यूट रहेगा वहां पे वर्क पॉजिटिव, और जहां पे थीटा जी 90 डिग्री रहेगा वहां पे वर्क डन जीरो। वर्क डन क्या होगा स्टूडेंट? जीरो। लेकिन उसका एप्लीकेशन रेलवे प्लेटफॉर्म पे नहीं करना है कि आप कुली को सामान माथा पे रख दिए, सर पे, और उसके बाद आप फिजिक्स किससे कैलकुलेट कर रहे हैं क्योंकि तुम सामान लेके चलो, और बोले अच्छा तुम तो फोर्स लगा <laughs> फोर्स लगा रहे थे ऊपर, अब बढ़ रहे थे आगे, तो फोर्स और तुम्हारा डिस्प्लेसमेंट के बीच में एंगल तो बन रहा था 90, तो तुमने वर्क क्या किया? जीरो। यस, बिल्कुल नहीं करना है, मोमेंटम भारी ट्रांसफर हो जाएगा।
<laughs> वो बेचारा वर्क किया है, उसका इंटरनल वर्क हुआ है। चलिए अब new topic, vector product of A and B, और इसका एक और नाम है cross product of A and B. तो मैंने यहाँ पे क्या लिखा, जैसे मैंने कैसे बोला था dot product of A and B, और उसी का नाम दिया था scalar product of A and B, वैसे ही vector product of A and B, और उसी का एक और नाम क्या दिया गया है, cross product of A and B. तो देखिए एक बात तो समझ में आ गया कि क्रॉस प्रोडक्ट बोलने का मतलब है कि ए और बी के बीच में क्रॉस का साइन रहता है, इसलिए इसको क्या बोल दिया गया है, cross product of A and B. अब वेक्टर प्रोडक्ट का बोलने का मतलब है कि इसका क्रॉस प्रोडक्ट करने के बाद जो रिजल्ट आएगा वो वेक्टर क्वांटिटी मिलता है। कौन सा क्वांटिटी? Vector quantity. और दो वेक्टर का क्रॉस प्रोडक्ट, टू वेक्टर का क्रॉस प्रोडक्ट ऑलवेज एक वेक्टर क्वांटिटी होता है। कौन सा क्वांटिटी होता है स्टूडेंट? और A cross B equal to होता है ए का मैग्नीट्यूड बी का मैग्नीट्यूड साइन थीटा, और ए है यूनिट वेक्टर। एन क्या है? एन है, एन है unit vector in the direction of A cross B. A लिखिएगा, N is unit vector in the direction of, किसी के ऑडियो से गाना का आवाज आ रहा है, थोड़ा सा आसपास देख लीजिएगा, एक बार में दोनों काम नहीं हो सकता है। तो एन है unit vector in the direction of A cross B, ठीक है। तो ए क्रॉस बी के लिए क्या रहेगा, A B sine theta N cap, where N cap क्या है, unit vector in the direction of A cross B, correct. अब यहाँ से भी आपको समझ में नहीं आया होगा, तो अब यहाँ देखिए, हाँ बिल्कुल वन आएगा।
ये स्टूडेंट यूनिट वेक्टर है, यूनिट नहीं है। नहीं, ये साथ में ये है कि ये यूनिट वेक्टर है तो इसको वन से मल्टीप्लाई ही क्यों करेंगे? वन से नहीं मल्टीप्लाई कर रहे हैं, वन से मल्टीप्लाई कर, वही मैं उनको ऐसे थोड़ा है कि सर वन से क्यों मल्टीप्लाई करें, तो बहुत फनी थिंग हो गया कि चार into four into one equal to four, five into one equal to five, ये नहीं काम कर रहे हैं। काम ये कर रहे हैं कि टेन किलोमीटर पर आवर पूछेंगे बस किधर जा रही है, क्या बोलिएगा? यही बोले, यही बोलेंगे ना सर नहीं पता है बस किधर जा रही है, बस आप लिखे हैं टेन किलोमीटर पर आवर, मतलब टेन किलोमीटर पर आवर से किधर भी जा रही है, रैंडम, हाँ है ना। अब बोलेंगे टेन किलोमीटर पर आवर बस किधर जा रही है, एकदम बिल्कुल सेंट, एकदम सेंटर्ड हो गया ना सर, बस जा रही है टेन किलोमीटर पर आवर से अलॉन्ग पॉजिटिव एक्स एक्सिस, हाँ है ना। तो यहाँ पे आई का मैग्नीट्यूड वन है, लेकिन कितना कॉन्फिडेंस आ गया नहीं। तो वाई क्या था, यूनिट वेक्टर, तो यूनिट वेक्टर वन के कारण लिए हैं या वो डायरेक्शन बताने के लिए हैं, डायरेक्शन। तो जिन, तो जिनका भी एक क्वेश्चन था वो समझ में आ गया नहीं? नहीं, अरे आपका लर्निंग प्रोसेस है, आप कुछ भी पूछिए, मेरा अभी ड्यूटी है और आप, मैं बहुत इसका वेलकम करता हूँ। ऑनलाइन क्लास का मतलब ऑनलाइन क्लास क्यों ले रहे हैं, बहुत अप्रिशिएट कर रहा हूँ इस बात के लिए। आप तो कुछ भी नहीं पूछ रहे हैं, हम लोग इससे भी मतलब बिल्कुल आपका लर्निंग प्रोसेस है, सबको मैं अप्रिशिएट कर रहा हूँ। जहाँ भी डाउट है मुझे रोकिए और पूछिए। आई विल ट्राई कि मैक्सिमम आपका डाउट क्लियर करके आगे बढ़े। हाँ, लेकिन मैं कोशिश करता हूँ कि थ्योरी को ही इतना बारीकी से लेकर धीरे धीरे तोड़ तोड़ के लेकर चलें कि सबको सब कुछ समझ में आता रहे। लेकिन फिर भी कहीं पर आता है और मैं पढ़ा रहा हूँ वो सब्जेक्ट, तो मुझसे नहीं पूछेगा तो किससे पूछेगा, किसी और से पूछेगा तो मेरा निगेटिव हो जाएगा ना कि पढ़ रहे हैं मेरे पास, अब पूछ किसी और से रहे हैं तो और मेरा निगेटिव हो जाएगा। तो मोस्ट वेलकम, सब लोग पूछा कीजिए जो भी डाउट है, बोलिएगा तो वीक में एक डाउट क्लास ही दे देंगे। जितना भी वीक में पढ़ाएंगे, जितना भी डाउट मन में आता है उसका एक एकदम लाइव डाउट क्लास, जब तक कि ऑफलाइन में सब करने का रिक्वायरमेंट नहीं रहेगा, क्योंकि ऑफलाइन में तो एकदम आई टू आई कॉन्टैक्ट बनते रहता है कि हाँ एकदम सबको देखते हुए समझ में आ रहा नहीं रहा, आपको आया समझ में, ऐसे पूछते रहते हैं। बट यहाँ तो प्रॉब्लम है, आप लोग को मैं देख नहीं पा रहा हूँ, आप लोग मुझे, सब लोग मुझे देख रहे हैं लेकिन मैं नहीं देख पा रहा हूँ। तो बिल्कुल पूछिए। और जो भी न्यू स्टूडेंट ज्वाइन करते हैं या जो न्यू स्टूडेंट ज्वाइन करना चाहते हैं या जो ज्वाइन करने वाले हैं आपके आसपास के, सबको बोलिएगा कि अभी ज्वाइन करने का राइट टाइम है। और जितना भी वीडियो भेज देते हैं उनको देखने के बाद उनको अलग से मैं डाउट क्लास लाइव देता हूँ। और जिनको ज्वाइन करें और जो नहीं अभी, अभी जस्ट ज्वाइन करने वाले हैं उनको भी अलग से डाउट क्लास दे दूंगा। वीडियो देख लीजिए और three hour four hour continue doubt clear कर दूंगा। एनीवे, तो यहाँ देखिए एक्चुअल में यहाँ पे ए डॉट ए क्या है, ए क्रॉस बी, सब लोग समझिए, ए क्रॉस बी का मतलब क्या है, ए बी साइन थीटा, और ए है unit vector, but A unit vector किसके डायरेक्शन में, बोलिए, unit vector in the direction of क्या बोले, ए क्रॉस, यस। लेकिन अभी भी ए क्रॉस बी का मतलब हम लोग को नहीं समझ में आएगा कि ए क्रॉस बी का डायरेक्शन क्या होगा। तो ए क्रॉस बी का डायरेक्शन के लिए स्टूडेंट मैं इसको लैंग्वेज दे दूंगा, पहले समझ लीजिए। ए क्रॉस बी का मतलब होता है कि इसमें ए क्रॉस बी में पहले कौन आता है, बी या ए? ए। तो जो यस इसमें जो पहले लिखा हुआ है वहां से बी के तरफ मूव करना है through a smaller angle, bigger angle या smaller angle, not like this. Yes, smaller angle इसलिए क्योंकि ए और बी के बीच में का जो एंगल लेते हैं वो हम लोग स्मॉलर एंगल ही लेते हैं, हाँ है ना। तो ए से बी पे मूव किए तो आपका जो मूवमेंट है वो एंटी क्लॉकवाइज है या क्लॉकवाइज है, देखिए तो ये अच्छा है एंटी क्लॉकवाइज। और इसी को यहाँ पे अलग नेक्स्ट क्लास में इस पर ज़्यादा डिस्कस करेंगे। इसी को बोला गया है राइट हैंड थंब रूल। क्या बोला गया है, राइट हैंड थंब रूल। इसका मतलब यह है कि जो पहले है, जो पहले है तो पहले कौन है, ए है या बी है, ए। तो उसके, उसके अलोंग अपना राइट हैंड का फिंगर को लेके जाना है, ठीक है। और उसके बाद curl your finger, curl your finger towards what, towards B. किसके तरफ आपका फिंगर, अपना राइट हैंड का फिंगर रखना है, टुवार्ड्स ए। पहले ऐसे ए की तरफ और फिर उसके बाद कर्ल your finger, finger को मोड़ना है टुवार्ड्स व्हाट, बी। अब मोड़ने के बाद जो थंब का डायरेक्शन रहेगा, किसका डायरेक्शन, थंब का डायरेक्शन रहेगा, वही एक्चुअली ए क्रॉस बी का डायरेक्शन होगा। किसका डायरेक्शन होगा, यस। तो नेक्स्ट क्वेश्चन के सर ये तो एग्जाम में बड़ा फनी टाइप का हो जाएगा कि कहीं एग्जाम में एग्जाम हॉल बैठे हुए हैं और क्वेश्चन आ गया और सब लोग बना रहे हैं और मैं ऐसे बिल्कुल कॉपी पे ऐसे हाथ करके ऐसे कर रहा हूँ, ओके इधर होना चाहिए, थोड़ा ख़राब लगता रहेगा नहीं। हालांकि ये बहुत स्टैंडर्ड रूल है, राइट हैंड थंब रूल, बहुत जगह आपको मिलेगा। लेकिन अभी बताइए, अब इसको मैं आज के लिए बहुत बढ़िया कर दूंगा। ऐसे कर, जब जैसे ही आप ए से बी पे किए तो अपना आपका जो फिंगर है उन्हें लगता कि एंटी क्लॉकवाइज हुआ है, हाँ या ना? देखिए तो एंटी क्लॉकवाइज। और एंटी क्लॉकवाइज होने से थंब का डायरेक्शन किधर गया है? नहीं लगता है थंब का डायरेक्शन सर इधर गया है, हाँ या ना? आज जो थंब का डायरेक्शन है वो नहीं लगता कि वेक्टर ए और वेक्टर बी दोनों पे परपेंडिकुलर हो गया है। ओके, वेक्टर ए और वेक्टर बी पे, इसका मतलब है कि आज के बाद अगर आप व्हाइट बोर्ड में हैं, मेरे इस व्हाइट बोर्ड में, और अगर एंटी क्लॉकवाइज मूव करते हैं, कौन सा wise? Damn sure direction outward होगा। किधर होगा? आउटवर्ड होगा। ठीक है, तो दे-, तो देखिए स्टूडेंट, मैं अभी इस पे बहुत मुझे बात करना है, इसको बहुत लाइटली ले नहीं सकते हैं, इसलिए इसी चीज़ को यहाँ से ही बिल्कुल मैं नेक्स्ट क्लास में स्टार्ट करूंगा, ए क्रॉस बी से ही, इस फार्मूला से ही। और नेक्स्ट क्लास कब है आपका फिजिक्स का? वेडनेसडे। और संडे का क्लास तो समझ ही रहे, यस। और अभी मैं सर से एक बार पहले आपका क्लास होने से पहले मैं जो सर क्लास लिए हैं उसको मैं फिर से एक बार डेमो कर लूँगा। अब सौरभ इसको बंद कीजिए, और मुझे ये देखना है।